मैं फ्रेंज कैसे आप सब उमीद करते हैं सब अच्छी होंगे बहुत खुश होंगे और आज हम बात करने वाले वन स्टेप स्किन पॉलिशिंग पैक के बारे में जी हाँ है ना कमाल की चीज देखे हम अमारी फेस की स्किन का तो बहुत ध्यान रखते हैं बट हमारी जो बॉड़ी की स्किन है हमें उसे उतने ही इंपॉर्डंस देनी की ज़रूरत है उसे उतने ही अटेंजिन की ज़रूरत है जितनी की हमारी फेस की स्किन को पर आजकल के बीजी स्क्रेडियोल में चाहिए पाता ही कि हम एक दो घंटा निकाले, अलग से स्क्रबिंग करें, पैक लगाये, मसाजिंग करें, फिर पॉलिशिंग की एफेक्ट की देखें, और अगर पार्लर की पॉलिशिंग की बाद की जाए तो इसके रेच तो आस्मान चूरा है, बट मैं आज आपके साथ एक बहुती जबर्दस, बहुती बेसिक और बहुती एफेक्टिव रेमेडी शेयर करने वाली है, जिसके सारे ही इंग्रिदेंट्स आपके किचन से मिल जाएंगे, और इसके जो रिजर्ट्स होने वाले है, I am not going to tell you, आप मुझे यूज़ करने के बाद कमेंट बॉक्स में जरूर पता और यहां पर यह माइल्ड एक्सफोलियेट का भी काम करेगा, दूसरी चीज यह चावल का आटा, इसमें फेरियूलिक एसिड होता है, यह बहुत यह अच्छा एक ब्राइटनिंग और वाइटनिंग एजिंट और मॉस्टर बैलेंस बनाया रखने का काम करता है, अब यह द अब एक एक करके हम हमारे सारे इंग्रिडियन्स इसमें आड करेंगे, तो सबसे पहली चीज हमें आड करनी है, औरेंज पील पाउडर, यह आपको कोई भी जनरल स्टोर से या ओनलाइन साइट से एजिली चीपर रेट में अवेलेबल हो जाएगा, यह रिच होता है, वाइ इंग्रिडियन्ट जो है, वो है कॉफी पाउडर, जी हाँ कॉफी पाउडर है एक नाच्रल अंटी ओक्जिडेंट है, यह हमारी स्किन में धूप से हुए हुए डामेज को भी बचाय रखने का काम करता है, यह जो कैफिक असिड होता है, यह हमारी स्किन में कॉलाजन बू अब इस पैक को लगाने से पहले हम हमारी कमपलीट बॉड़ी को गरम पानी से वाश कर लेंगे, जिससे क्या होगा हमारी पोर्स ओपन अप हो जाएंगे, और जो भी चीज़े हम अपलाई करेंगे, वो हमारी स्किन के काफी डीपर लिर्स में पेनिट्रेट होंगे, तो हम इसे अपनी कमपलीट बॉड़ी पे अच्छी तरीके से लगा लेना है, आप चाहो तो इसे अपने फेस पे भी लगा सकते हो, और कमपलीट बॉड़ी को बंदरा से 20 मिनिट सूखने के लिए छोड़ देना है, 20 मिनिट के बाद आप देखोगे, यह बहुत अच्छी तरीके इसे स्क्रबिंग कीजिए, जिससे के होगा, कमपलीट बॉड़ी में ब्लड फ्लो बहुत अच्छा होगा, जो डेड़ सेल है वो भी रिमूव हो जाएंगे, और जो हमारे पोर से वो काफी क्लीन हो जाएंगे, और फिर फाइनरी से वाश कर दीजिए, और दिस इस दर आर्राम से हथे में दो से तीन बर कर सकते हो, और अगर आप इसे रेगिलरी फॉलो करते हो, तो धीरे दीरे आप नोटिस करोगी कि आपकी स्किन काफी स्मूध होने लगेगी, साफी सौफ ट होने लगेगी, इस किन में अच्छे शाइन आने लगेगी, ओवराल फिर पर लो बाइब बाइ